नमस्कार बच्चों, आज हम गणित का पेपर सॉल्व करेंगे कक्षा सात का वार्षिक पेपर। इसका तीन बटे पाँच की तुल्य भिन्न है नौ बटे पंद्रह, दूसरे का दो हो जाएगा, एक किलोग्राम पचास सात सौ पचास हो जाएगा, चौथे का एक, पाँचवें का पटना हो जाएगा। रिक्त स्थानों की पूर्ति करना था। पहला ऋणात्मक, दूसरा परिसर, तीसरा सर्वांगसम, चौथा बहुपद और पाँचवें का तीन हो जाएगा। सत्य सत्य पहला असत्य था, दूसरा असत्य था, तीसरा सत्य था, चौथा सत्य था, पांचवा असत्य। सही जोड़ी मिलाना था। पहले का समांतर माध्य, दूसरे का एक चर, तीसरे का भुजा गुणे भुजा, चौथे का पाँच दशमलव नौ गुणे दस की पावर चार, पाँचवें का पाँच छः दो पाँच था। वह मान जो आंकड़ों के मध्य में होता है माध्य कहलाता है। चर का वह मान जो समीकरण को संतुष्ट करता है समीकरण का मूल। एक बंद आकृति के चारों ओर की दूरी को क्या कहते हैं? परिमाप। दस की पावर चार में यदि दस आधार है तो चार घात हो जाएगी। एक सौ आठ गुणे एक सौ दो करेंगे तो ग्यारह हज़ार सोलह आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। ऐसा पूर्णांक युग्म लिखिए जिनका योग माइनस सात, माइनस तीन और माइनस चार लिख सकते थे। मिश्रित भिन्न के रूप में इसे बताना था, इसे सॉल्व करते एक भिन्न के रूप में। दशमलव भिन्न को प्रतिशत में बदलना था। इसमें दो क्वेश्चन दिए थे, इन्हें सॉल्व करना था। एकाधिक पूर्वेण विधि से गुणा करना था। आरोही क्रम में लिखना था, पहले छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा। एक वर्गाकार पार्क का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका परिमाप 320 है। एक पदी, द्विपदी, त्रिपदी लिखना था। ये पहला द्विपदी, तीसरा दू, दूसरा त्रिपदी, ये एक पदी। गुणा करना था तेरहवें वाले में, इसमें जोड़ना था चौदहवें वाले में, पंद्रहवें वाले को सरल करना था। दो गुणे तीन की पावर चार गुणे दो की पावर पाँच बटे नौ गुणे चार की पावर दो। सॉल्व करते दो से दो यहाँ से कट जाते, नौ को तीन बटे चार की पावर से काट देते, कुछ कट जाते कुछ शेष बच जाते, वो आंसर हो जाता। निम्नलिखित संख्याओं को मानक रूप में व्यक्त कीजिए, इन्हें मानक रूप में लिखना था। प्रत्येक अनुपात के दोनों पदों की प्रतिशत में बदलना था। सर्वांग समता के प्रतिबंध में लिखना था। तो भुजा गुणा भुजा, कोण भुजा भुजा, ये लिखने थे। लक्ष्मी के पिता की आयु उनचास वर्ष है, उनकी आयु लक्ष्मी की आयु से तीन गुने से चार वर्ष अधिक है। लक्ष्मी की आयु निकालना था। इक्कीसवें वाले में परिसर निकालना था, मध्य अंक निकालना था। ये अंक दिए हुए थे इनमें से, और सबसे अधिक और सबसे कम अंक निकालना था। सबसे अधिक कौन है, सबसे कम। बाईसवें वाले में एक त्रिभुज की रचना करना था जिसमें कोण ए साठ डिग्री का था, कोण बी तीस डिग्री का, ए बी पाँच दशमलव आठ सेंटीमीटर के। प्रश्न तेईस में ए और बी की वैल्यू दे रखी थी, इन्हें रखना था। ए बराबर माइनस एक है, वहाँ बी बराबर माइनस एक है, और इन मानों में रखना था। ए की जगह जीरो रख देते, बी की जगह माइनस एक मान निकल आते। निखिलम सूत्र से इसमें गुणा करना था।